नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम राजस्थान का पहला model paper डिस्कस करेंगे। दोस्तों मैं आपको क्वेश्चन के आंसर के साथ साथ ही उनसे जुड़े हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट, अक्सर उनसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मैं आपको फैक्ट भी बताऊंगा, तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, इसे आप अंत तक है वो जरूर देखना। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार पधारें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों जीके के model paper के अलावा इस चैनल पे मैथ की ऑनलाइन क्लास भी रेगुलर हो रही है, तो आप उसे भी ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और एक कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। क्वेश्चन फर्स्ट है, चित्तौड़गढ़ स्थित विजय स्तंभ के निर्माता है। दोस्तों इजी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर ये क्वेश्चन है वो पूछा जाता है। वनपाल की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, जो ऊपरी फैक्ट के क्वेश्चन होते हैं, जो इंपॉर्टेंट होते हैं, जो बार बार रिपीट होते हैं, उन्हीं क्वेश्चनों के आने की संभावना ज़्यादा है। तो इसीलिए दोस्तों मैंने ये क्वेश्चन लिया है, ठीक है। तो क्वेश्चन इस प्रकार है, चित्तौड़गढ़ स्थित विजय स्तंभ के निर्माता है। ऑप्शन ए है राणा कुंभा, ऑप्शन बी है राणा सांगा, ऑप्शन सी है राणा प्रताप, ऑप्शन डी है राणा राजसिंह। तो दोस्तों इसके लिए जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी राणा कुंभ है दोस्तों वो चित्तौड़गढ़ स्थित विजय स्तंभ के निर्माता हो जाएंगे, ठीक है। दोस्तों विजय स्तंभ से जुड़ा हुआ आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है, वो है कि विजय स्तंभ को भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है। किसको? विजय स्तंभ को कहा जाता है, ठीक है। दोस्तों इसके निर्माण की बात करें तो इसका निर्माण है वो 1440 से लेकर 1448 ईस्वी के मध्य दोस्तों चित्तौड़गढ़ के अंदर महाराणा कुंभा के द्वारा करवाया गया था। किस कारण करवाया गया था दोस्तों? मालवा विजय के उपलक्ष्य के अंदर इसका निर्माण करवाया गया था। इसकी ऊंचाई की बात करें तो विजय स्तंभ की ऊंचाई है दोस्तों 120 फीट और ये एक नौ मंजिला भवन है जिसको भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहा जाता है। तो ये दोस्तों आपको विजय स्तंभ के बारे में याद रखना है। तो यानी अपने जो क्वेश्चन फर्स्ट है इसका आंसर हो जाएगा ए राणा कुंभा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन सेकंड की तरफ है। क्वेश्चन सेकंड है कि कितने सोपानों में, यानी सोपान मतलब चरण में सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ। ऑप्शन ए है एक है, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है चार। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो के लिए जो आपका सी आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी सिरोही का राजस्थान के अंदर दो चरणों के अंदर विलय हुआ था। पहले हम बात करें दोस्तों 26 जनवरी 1950 को, ये दोस्तों डेट आपको याद रखनी है, 26 जनवरी 1950 को छठे चरण के अंदर है सिरोही का जो आबू और देलवाड़ा है इसको छोड़कर सिरोही का जो बाकी भाग है ना दोस्तों वो राजस्थान के अंदर विलय कर दिया गया था। कब? 26 जनवरी 1950 को। किन किन को छोड़ के? आबू और देलवाड़ा को। जो आबू और देलवाड़ा है ना दोस्तों इनका विलय है वो राजस्थान के अंदर सातवें चरण यानी 1 नवंबर 1956 के अंदर किया गया था। किस किस का विलय? सिरोही के आबू और देलवाड़ा के विलय दोस्तों राजस्थान में कर दिया गया था। इस प्रकार सिरोही का जो विलय है राजस्थान के अंदर दो चरणों के अंदर किया गया था। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से है? ऑप्शन ए है कथकली, ऑप्शन बी है कुचिपुड़ी, ऑप्शन सी है कथक, ऑप्शन डी है भरतनाट्यम। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन के लिए जो आपका सी आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कथक है दोस्तों जिसकी उत्पत्ति है वो राजस्थान से हुई है। कहाँ से मानी जाती है दोस्तों? जयपुर के कथक घराने से दोस्तों इसकी उत्पत्ति है वो मानी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर तीन के लिए सी ऑप्शन है वो आपका सही आंसर रहेगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो आपसे लाइक और शेयर है वो जरूर कर देना। क्वेश्चन नंबर चार है, राजस्थान में सर्वाधिक आंधियां श्री गंगानगर जिले में आती है, तो इनकी वार्षिक संख्या हमसे पूछी गई है कि कितने दिन आती है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है कि सर्वाधिक आंधियां राजस्थान में कहाँ आती है? श्री गंगानगर जिले के अंदर आते हैं। तो ऑप्शन ए में दिया गया है चालीस दिन, ऑप्शन बी है बत्तीस, ऑप्शन सी है सत्ताईस दिन, ऑप्शन डी है चौबीस दिन। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार के लिए जो आपका सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, यानी गंगानगर के अंदर सत्ताईस दिन है ना, एक साल के अंदर सत्ताईस दिन है वो आंधी चलती है जो कि सर्वाधिक है। ठीक है, वही दोस्तों चौबीस दिन की बात करें तो ये चौबीस दिन आंधी है दोस्तों हनुमानगढ़ में चलती है, और वहीं बीकानेर के अंदर बात करें तो ये आंधी है वो बारह दिन पंद्रह दिन, सॉरी दोस्तों ये पंद्रह दिन आंधी है वो बीकानेर के अंदर चलती है। तो यानी क्वेश्चन नंबर चार के लिए जो अपना सी आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यानी इनकी जो वार्षिक संख्या वो कितनी है? सत्ताईस दिन हो जाएगी।
अगर आप बोर्ड एग्जाम या जेई नीट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप लोगों को किसी तरह का डाउट आता है तो मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में एक अमेजिंग एप्लीकेशन लेकर के आया हूँ जिसका नाम है filo एप्लीकेशन। यहाँ की सबसे स्पेशल बात है कि यहाँ पे twenty four seven expert teacher available रहते हैं। आपको कुछ नहीं, तीन ईजी स्टेप को फॉलो करना है। सबसे पहले प्ले स्टोर से जाकर के इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है या नीचे दी गई लीड लिंक से आपको इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरे स्टेप में आपको सिंपली अपना नंबर डाल के रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। तीसरे स्टेप में आपको क्वेश्चन की फोटो खींचना है, यहाँ पर टाइप करना है। जैसे ही आप अपना क्वेश्चन पूछेंगे विद इन सिक्सटी सेकंड यहाँ पे एक्सपर्ट टीचर आकर के आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे, वो भी वीडियो कॉल पे, जिससे कि आपकी पूरी कंसेप्ट क्लियरिटी हो जाएगी और जितने भी आपके सारे डाउट्स है वो सारे जो टीचर है एक्सपर्ट टीचर वो क्लियर कर देंगे और आपका सारा डाउट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो गाइस देरी किस बात की है, देखिए कितना बढ़िया एप्लीकेशन मैंने आपको सजेस्ट किया है। अगर आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो नीचे दी गई लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको इस ऐप पे किसी तरह का कोई डिस्काउंट चाहिए, आपको इसके पेड कोर्स खरीदना है तो यहाँ पे मैं अपना रेफरल कोड दे रहा हूँ। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको टेन परसेंट तक का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो फटाफट से filo ऐप को जाकर के डाउनलोड कर लीजिए।
क्वेश्चन नंबर पाँच है, राजस्थान के कोटा राज्य में अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह यानी प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व करने वाले थे। ऑप्शन ए है विजय सिंह पथिक, ऑप्शन बी है राम सिंह है, ऑप्शन सी है लाला हरदयाल एवं महावत खां, ऑप्शन डी है लाला जयदयाल एवं मेहराब खां।
तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए जो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जयदयाल और मेहरब खान ने दोस्तों इसका नेतृत्व किया था, ठीक है। तो दोस्तों इस विद्रोह के अंदर क्रांतिकारी ने कोटा के जो पॉलिटिकल एजेंट थे मेजर बर्टन, इनकी तो हत्या कर दी थी और जो कोटा के शासक थे महारावल राम सिंह को दोस्तों नजरबंद कर दिया गया था। तो यहाँ से आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि जो विद्रोह हुआ था उसके अंदर क्रांतिकारियों ने जो कोटा के पॉलिटिकल एजेंट थे मेजर बर्टन, इनकी तो हत्या कर दी थी और जो कोटा के अठारह सौ सत्तावन के अंदर जो शासक थे महारावल राम सिंह, इनको दोस्तों नजरबंद कर दिया था। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसके लिए जो अपना क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए ऑप्शन डी है वो सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह दोस्तों, सीकर जिले में कांतली नदी के अपवाह क्षेत्र को कहा जाता है। ऑप्शन ए है शेखावटी बेसिन, ऑप्शन बी है तेरावटी बेसिन, ठीक है, ऑप्शन सी है खारी नदी बेसिन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर छह के लिए जो आपका सी आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी तोरावटी बेसिन है दोस्तों वो सीकर जिले में बहने वाली कांतली नदी के अपवाह क्षेत्र को कहा जाता है। तो इसके लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा। बात करें दोस्तों कांतली नदी की, तो ये एक अंतः प्रवाह की नदी है। तो ये आपको ध्यान में रखना है विशेष तौर पे जो कांतली नदी है वो अंतः प्रवाह की नदी है और ये राजस्थान के सीकर और झुंझुनू जिले के अंदर बहती है। तो ये भी आपको याद में रखना है। तो क्वेश्चन नंबर छह के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर सात है, डांडिया नृत्य किया जाता है। ऑप्शन ए है मारवाड़ क्षेत्र, ऑप्शन बी है मेवाड़ क्षेत्र, ऑप्शन सी है शेखावटी क्षेत्र, ऑप्शन डी है आड़ोती क्षेत्र। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सी के लिए जो आपका सी आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी मारवाड़ क्षेत्र है दोस्तों इसके लिए सही आंसर रहेगा, ठीक है। बात करें दोस्तों डांडिया नृत्य की, तो ये दोस्तों होली के अवसर पर पुरुषों द्वारा किया जाता है और इस जो नृत्य के जो प्रमुख वाद्य यंत्र है ना वो क्या है, ढोल और नगाड़ा। ये भी आपको याद रखना है कि जो डांडिया नृत्य है वो मारवाड़ क्षेत्र के अंदर किया जाता है और पुरुषों के द्वारा ये होली के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य है। कौन सा? डांडिया नृत्य। क्वेश्चन नंबर आठ है, चुम्पा नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? हमें ऑप्शन दिए गए, ऑप्शन ए है हाथ, ऑप्शन बी है दांत, ऑप्शन सी है अंगुली, ऑप्शन डी है नाक। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ के लिए जो सी आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको ऑप्शन बी, यानी दांत के अंदर ये चुम्पा नामक आभूषण है वो पहने जाते हैं। क्यों पहने जाते हैं दोस्तों? क्योंकि इसे राजस्थान के अंदर शुभ माना जाता है और ये अपनी कई परंपरा से चला हुआ आ रहा है कि लोगों ने कहा है वो दांतों के अंदर चुम्पा या जिसे हम चुम बोलते हैं वो लगवाते हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी दांत, क्वेश्चन नंबर आठ के लिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ है, राजस्थान सभ्यता के किस स्थल पर सबसे प्रथम बार हल से जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं?
ऑप्शन ए दे रखा है कालीबंगा, ऑप्शन बी है गणेश्वर, ऑप्शन सी है सिथी, ऑप्शन डी है बैराठ। तो क्वेश्चन नंबर नौ के लिए ऑप्शन ए सी हो जाएगा, यानी कालीबंगा के अंदर दोस्तों ये आपके सभ्यता के अंदर जो जुते हुए खेत है उनके साक्ष्य हमें मिला है और ये विश्व के अंदर इस प्रकार का पहला प्रमाण है जहाँ पे जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले। यहाँ पे बात करें कि जो फसल उगाई गई है वो कौन कौन सी होती है, गेहूं और जो है दोस्तों यहाँ पे एक साथ वो उगाई जाती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है और ये विश्व का इस प्रकार का पहला प्रमाण माना जाता है। तो क्वेश्चन नंबर नौ के लिए ए ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है, आमेर के कछवाहा वंश का अंतिम शासक था। ऑप्शन ए है सवाई मान सिंह द्वितीय, ऑप्शन बी है सवाई भवानी सिंह, ऑप्शन सी है सवाई माधो सिंह द्वितीय, ऑप्शन डी है सवाई राम सिंह द्वितीय। तो क्वेश्चन नंबर दस के लिए ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा, यानी सवाई मान सिंह द्वितीय दोस्तों आमेर के कछवाहा वंश के अंतिम शासक माने जाते हैं, क्योंकि 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास के अंदर जयपुर का विलय है दोस्तों किस में कर दिया गया था, भरत राजस्थान संघ के अंदर कर दिया गया था। कब कर दिया गया था, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। किसमें, राजस्थान भरत राजस्थान संघ के अंदर जयपुर रियासत का विलय कर दिया गया था। इस प्रकार जो आमेर के कछवाहा वंश के दोस्तों अंतिम शासक थे वो थे सवाई मान सिंह द्वितीय। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो क्वेश्चन दस के लिए ए ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। जो क्वेश्चन जिसका आंसर है आपको कमेंट करके बताना है और इसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो क्वेश्चन इस प्रकार है, तोरावाटी किसकी उपबोली है? ऑप्शन ए है मेवाड़ी की, ऑप्शन बी है ढूंढानी की, ऑप्शन सी है मारवाड़ी की, ऑप्शन डी है मेवाती की। तो क्वेश्चन नंबर इसका जो दोस्तों आंसर है वो आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। इसका आंसर है वो क्या रहेगा। आज का जो क्लास का जो वीडियो है आपको कैसा लगा ये भी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बता देना। मुझे उम्मीद रहेगी कि मेरे द्वारा दी गई जो जानकारी है वो आपको पसंद आई होगी, ये क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे तो आप नीचे कमेंट में यस ज़रूर लिख देना, ठीक है। लाइक करना इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर देना। फिर मुलाकात करेंगे दोस्तों इसी प्रकार एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।